इस बार चैत्र नवरात्रि का त्योहार 22 मार्च बुधवार से शुरू होगा। पंचांग के अनुसार चैत्र मास की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि को चैत्र नवरात्रि का त्योहार मनाया जाएगा। इस दौरान मां दुर्गा के नौ स्वरूपों की विधि विधान के साथ पूजा की जाती है। जो भक्त पूरी श्रद्धा से मां दुर्गा की पूजा करता है उसे माता का खास आशीर्वाद प्राप्त होता है। साल भर में 4 बार नवरात्रि का पर्व मनाया जाता है, जिसमें चैत्र और शारदीय नवरात्रि है और दो गुप्त नवरात्रि है। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र मास की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि को चैत्र नवरात्रि का त्योहार मनाया जाएगा। इस बार चैत्र नवरात्रि का त्योहार 22 मार्च बुधवार से शुरू होगा और इसका समापन 30 मार्च को होगा। नवरात्रि के पहले दिन स्थापना। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर नवरात्रि का पर्व क्यों मनाया जाता है? जानकारी के अनुसार बता दें कि नवरात्रि मनाने से जुड़ी पौराणिक मान्यता और इससे जुड़े इतिहास के बारे में। दरअसल धार्मिक ग्रंथों के अनुसार माता दुर्गा ने असुर महिषासुर के साथ युद्ध कर उसका वध किया। ये युद्ध पूरे 9 दिनों तक चला था और 10वें दिन मां दुर्गा ने महिषासुर का वध किया। मां दुर्गा ने महिषासुर का वध कर आसुरी शक्तियों का विनाश किया।
कहा जाता है कि जब मां दुर्गा ने महिषासुर का वध किया तब वह समय आश्विन माह का था, इसलिए हर साल आश्विन माह की प्रतिपदा से लेकर पूरे 9 दिनों के नवरात्रि का त्योहार मनाया जाता है, जिसे शारदीय नवरात्रि कहते हैं।
मान्यता है कि नवरात्रि में माता का पाठ करने से देवी भगवती की खास कृपा होती है। मां दुर्गा को सुख, समृद्धि और धन की देवी माना जाता है। जो भक्त पूरी श्रद्धा से मां दुर्गा की पूजा करता है उसे माता का खास आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस बार चैत्र नवरात्रि घट स्थापना के मुहूर्त की शुरुआत 22 मार्च को सुबह छह बजकर तेईस मिनट से लेकर सुबह सात बजकर बत्तीस मिनट तक, अवधि एक घंटा नौ मिनट रहेगी। चैत्र नवरात्रि प्रतिपदा तिथि मार्च 21 2023 को रात दस बजकर बावन मिनट से शुरू हो रही है और प्रतिपदा तिथि का समापन मार्च 22 2023 को रात आठ बजकर बीस मिनट पर होगा।